बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Sports Hour में। मेरा नाम है शुभेंदु पांडे। पीछे आपने तस्वीर देखी होगी Avesh Khan की और Naveen ul Haq की। इन दोनों खिलाड़ियों की चर्चा लगातार सोशल मीडिया पर भी है। वजह आपने देखा होगा कि जिस तरीके से आरसीबी और फिर एलएसजी का मुकाबला हुआ था, जिस तरीके से मुकाबले में भिड़ंत हो गई, उसके बाद चर्चा आमतौर पर हो गई कि भाई उस मुकाबले के बाद से ही जिस तरीके से विराट कोहली के इंस्टाग्राम को अगर आप देखें, वहां पर लोग बार बार चेक करते हैं कि क्या इन्होंने आज के मुकाबले में कुछ स्टोरी लगा रखी है, या फिर बात करें कि लखनऊ के मुकाबले जब होते हैं या फिर बाकी टीमों के मुकाबले होते हैं तो लखनऊ के खिलाड़ियों के सोशल मीडिया अकाउंट चेक किए जाते हैं कि वहां पर क्या कुछ हो रहा है। तो इसी कड़ी में जब हमने देखा कि आ, जिस तरीके से लखनऊ की टीम ने एक वीडियो डाला हुआ जिसमें Avesh Khan और Naveen ul Haq आपस में बातें कर रहे हैं, कुछ सवाल जवाब है जिसमें Sledging को लेकर भी सवाल पूछा गया है Avesh Khan की तरफ से, जहां पर बात वहां पर रिप्लाई दे रहे हैं Naveen ul Haq की, उसका क्या जवाब है। बाकी जो Helmet फेंकने वाली चर्चा हुई थी मुकाबले में, उसका भी जवाब वहां पर Avesh Khan ने दिया है। दोनों की वजह क्या है वो आपको हम इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक Sports Hour को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए, और बाकी के हमारे जो प्लेटफॉर्म हो गए, चाहे वो इंस्टाग्राम हो गया, चाहे वो ट्विटर हो गया, चाहे या फेसबुक हो गया, अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो प्लीज वहां पर भी जुड़ जाइए। अब आते हैं उस वीडियो पर। दरअसल वहां पर आपने यहां पर दोनों खिलाड़ी यहां पर एक इंटरव्यू के तौर पर बातें कर रहे होते हैं। Avesh Khan Sledging को लेकर जब उनसे सवाल पूछते हैं नवीन से, तो नवीन वहां पर जो जवाब देते हैं वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा आपको सरप्राइज करेगा। वो बोलते हैं कि पहली बात की मुझे उस तरीके से Sledging पसंद नहीं है, और जिस तरीके से वहां पर आपने उन्होंने एक मजाकिया अंदाज में एक वहां पर एग्जाम्पल भी दिया। उनसे पूछा जाता है कि आपका जो अब तक का सबसे बेस्ट स्लेज क्या रहा या फिर आपको किसी ने स्लेज किया हो, तो उन्होंने पहले तो बड़ा सोचते हैं, बात को घुमाने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक जवाब देते हैं अपने फर्स्ट क्लास क्रिकेट का वहां पर रेफरेंस देते हैं कि उनका कोई दोस्त था, वहां पर एक छोटी सी Sledging हुई थी, जो कि जो बैंटर था वो एक मजाकिया लहजे में था कहीं ना कहीं। उसके बाद जो सीरियस वाली बात आती है कि कोई सीरियस Sledging कहने का इशारा हो सकता है विराट कोहली वाले मामले पर भी हो, लेकिन वहां पर नवीन मुस्कुराकर उस जवाब को टालते हुए कहते हैं कि सीरियस Sledging जो है अभी तक नहीं हुई है, जो कि हमने देखा है कि इनके जो लड़ाइयों के जो किस्से हों चार पांच अब तक हो चुके हैं, पर यहां पर बोलते हैं कि अभी तक हमारे साथ ऐसा कोई वाकया नहीं हुआ है। बाकी आ, उसके बाद एक सवाल उनसे पूछा जाता है कि Avesh Khan की तरफ से कि IPL में आप किस खिलाड़ी का विकेट लेना चाहेंगे। जाहिर सी बात है जो फैंस है, जो जो मुकाब जो यहाँ पर ये चैट देख रहे होंगे उनको लगेगा तो विराट कोहली ही बोलेंगे, लेकिन एक थोड़ा सा वहां पर पॉज आता है और उसके बाद नवीन वहां पर जवाब देते हैं शुभमन गिल की विकेट, क्योंकि जिस तरीके का वो प्रदर्शन कर रहे हैं शुभमन गिल, इस लिहाज से वो कह रहे हैं कि मैं उनको आउट करना चाहूंगा। इसके बाद बारी आती है अब वहां पर Avesh Khan की, वहां पर पर्ची उसमें से निकालते हैं Naveen ul Haq और उनसे सवाल पूछते हैं कि Helmet आपका मिला या नहीं मिला। दरअसल ये सवाल उस मुकाबले से जुड़ा हुआ था जिस मुकाबले आपने देखा होगा चिन्नास्वामी मुकाबले में जब वहां पर आरसीबी की हार पर Avesh Khan Helmet फेंकते नजर आए थे। उस सवाल का जवाब में वही बोलते हैं कि देखिए Helmet तो मेरा अभी तक नहीं मिला हुआ, क्योंकि वो जो मूवमेंट ऐसा था वहां पर आप देखिए आखिरी ओवर में सात गेंदों पर आठ रनों की जरूरत थी और कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था लास्ट में सात गेंदों पर आठ रन की जरूरत थी और ऐसा लग रहा था कि हमें दो पॉइंट कैसे भी चाहिए। वो जब मैदान पर गए उससे पहले सोच रहे थे भाई अभी वहां पर जयदेव उनादकट खेल रहे हैं और वहां पर आप देखिए जिस तरीके से बिश्नोई भी खेल रहे थे तो उनको लगा शायद यहां पर रन हो जाएगा, उनकी बारी नहीं आएगी, लेकिन वहां पर विकेट गिरता है, बारी Avesh Khan की भी आती है। वो कहते हैं मतलब कि वो जल्दबाजी में वहां पर चले जाते हैं और उसके बाद Helmet वाला किस्सा भी उन्होंने बताया, लेकिन जल्दबाजी में वो मैदान पर पहुंचे। लेकिन जो बात आती है वहां पर मुकाबले की कि फिर वहां पर आ, दो दो रन उनको दौड़ना था, दो रन वहां पर उन्होंने कंप्लीट किया, लेकिन बाद की जो बात है वो बोलते हैं कि Helmet जो उन्होंने फेंक दिया वो उनको बाद में पता चला कि उनका नहीं बल्कि पूरन का Helmet होता है, तो जो अभी भी नहीं मिला। तो ये Helmet वाली सच्चाई थी। बाकी Avesh Khan ने जो जवाब दिया Sledging को लेकर वो आपने सुना यहाँ पर कि Sledging को लेकर कहीं ना कहीं उन्होंने थोड़ा सा वहां पर मजाकिया वाले अंदाज में टाल, टाल दिया उस बात पर, उसको क्या बोला कि थोड़ा मैं इसमें उतना ज्यादा इंटरेस्ट नहीं लेता हूं। बाकी आप लोग तय करिएगा कि Sledging में इंटरेस्ट कौन ज्यादा ले रहा है। बाकी सोशल मीडिया पर जो बात हमने कही कि उस मुकाबले के बाद से लगातार जो लोग नजर रख रहे हैं, चाहे वो इंस्टाग्राम हो गया लखनऊ के खिलाड़ियों का, चाहे ट्विटर हो गया लखनऊ के खिलाड़ियों का, आरसीबी के खिलाड़ियों का, क्या आप लोग भी इस तरीके का चेकआउट करते हैं? अगर करते हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बाकी के वीडियो के लिए आप Sports Hour को देखते रहिए। लगातार हमारी कोशिश है कि आप तक अपडेट पहुंचाई जाए और बाकी के हमारे जो प्लेटफॉर्म हो गए फेसबुक पर भी हमारी कोशिश है वहां पर भी खबरें जल्दी से जल्दी आप तक अपडेट दी जाए। तो इस वीडियो में इतना ही। बाकी अगर आपने अभी हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।